दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बहुत ही सिंपल सा मॉडल मैंने डिजाइन किया है दोस्तों विलेज के लिए। यहाँ पर 3 bedroom house plan है ये, और इसकी साइज़ की बात करें तो 25 बाई दोस्तों ये 38 फीट में बना हुआ है। पूरा डिजाइन के साथ आज हम बात करेंगे। यहाँ पर जो 30 फीट में 25 बाई 30 में घर है और 8 फीट का आपको आगे फ्रंट का बारंदा देखने को मिलता है। तो इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं पूरा स्टेप बाय स्टेप। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर मॉडल को डिजाइन किया है। बहुत ही सिंपल और low budget house है दोस्तों। यहाँ पर मैंने कार पार्किंग की भी व्यवस्था रखी है और पूरा मॉडल आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से मैं डिफाइन करने वाला हूँ। इसका पूरा प्रोसीजर, इसमें क्या-क्या बेडरूम का साइज़ वगैरह क्या सब कुछ बताने वाला हूँ। अगर हम फ्रंट की बात करें तो फ्रंट एलिवेशन बहुत ही सिंपल और बेहतरीन से आपको देखने को मिल रहा होगा। अगर हम रेलिंग की बात करें तो आपको स्टाइलिश रेलिंग दिखाने को मिल रही जो कि आयरन की यहाँ पर बनी हुई है। तो इसी मॉडल को डिस्कस करने वाले हैं, आप बने रहे पूरे लगातार हमारे साथ। और अगर आपने अभी तक हमारे small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, इससे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। दोस्तों, मैंने एक पेड सर्विस स्टार्ट की है, जैसा कि मैं लगातार आप लोगों को बताता रहता हूं। आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल करिएगा एक बार ज़रूर। व्हाट्सअप नंबर हमारे डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, आप हमें कॉन्टेक्ट करके आपकी रिक्वायरमेंट को अकॉर्डिंग मैं आपका हाउस क्रिएट करता हूँ। ये मॉडल जो क्रिएट किया है दोस्तों, बहुत ही सिंपल low budget, बहुत ही बेहतरीन सा मॉडल देखने को मिलता है। अब अगर हम बात करें इसके डिस्क्रिप्शन की, तो सबसे पहले हम बात कर लूँ फ्रंट की। फ्रंट में आपका रोड है, देखिएगा सामने, जो कि मैंने एक स्लोप दिया है जिससे आप कार पार्किंग कर पाएंगे। और आगे मैंने ग्रीन एरिया दिया है जिसे बारंदा भी आप बोल सकते हैं। अगर हम विलेज में हाउस बनाते हैं तो बारंदा की बहुत ही आवश्यकता होती है। इसका 3 साइड क्लोज्ड है, बाद बाकी आपका घर देखिए 3 साइड क्लोज्ड है दोस्तों। ऊपर स्टेयर्स मैंने बना दिया है। अगर हम इसके ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मैं बता दूं कि ये जो बारंदा लगभग 8 फीट का है, बाद बाकी 25 बाई 30 में ये पूरा हाउस क्रिएट किया है, जिसमें कि आपको 3 बेडरूम मिलते हैं, 2 कॉर्नर पर, उसके बीच में लेट एंड बाथ, साइड में आपका यहाँ पर ये वाला किचन, इसका गेस्ट रूम, इसका ये कार पार्किंग का एरिया, इसका ये स्टेयर्स, और स्टेयर्स के नीचे भी एक लेट एंड बाथ मैंने क्रिएट किया छोटा सा, आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है। अगर आप नहीं चाहते हैं उसे क्रिएट कराना तो आप उसे लीव कर सकते हैं। तो यहाँ पर 3 bedroom, latrine and bath, kitchen, stairs वगैरह मिल जाती है। इसके बाद एक बेहतरीन सा बारंदा और फ्रंट लुक मिलता है। बारंदे की बात करें तो 3 पिलर यहाँ पर दिए हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल एक यहाँ पर एक ये पिलर है, एक ये और ये ये। तीनों की लंबाई की अगर बात करें तो 25 फीट में तीनों डिवाइड हैं लगभग ये पूरे मॉडल पिलर्स। तो फ्रंट एलिवेशन की बात करें, फ्रंट का डोर आपका ये है, फ्रंट का जो गेस्ट रूम है उसको भी बाहर से मैंने एंट्री दी है, वहाँ पर भी एक आप मैंने डोर दिया है, साथ साथ एक स्टाइलिश विंडो दिया है। आप मेन डोर से जैसे एंट्री करते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप पहुंच जाते हैं गेस्ट रूम में। गेस्ट रूम में भी अंदर से भी एंट्री है और इसके बाद आपको यहाँ से होते हुए आप पहुँचते हैं पीछे, जो कि 2 बेडरूम और आपका किचन, लेट बाथ वगैरह क्रिएट किया है।
तो ये पूरा मॉडल आपको देखने को मिल जाता है दोस्तों 25 बाई अड़तीस फीट में ओवरऑल। अब हम बात करते हैं इसके लास्ट फ्लोर की। तो लास्ट फ्लोर पर दोस्तों मैंने कुछ भी डिजाइन नहीं किया, साढ़े तीन फीट का चारों तरफ बाउंड्री, फ्रंट में रेलिंग, जो कि आपको एक बेहतरीन लुक घर को देती है। ये प्लान दोस्तों विलेज में भी बनवा सकते हैं, शहर में भी बनवा सकते हैं। low budget और बेहतरीन सा प्लान है। तो इस मॉडल में अगर कोई भी कमी आपको नज़र आती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। आप भी घर बनवाना चाहते हैं तो या आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल कर लें एक बार ज़रूर। और दोस्तों जो मैंने ग्रीन एरिया कवर्ड किया है उसमें मैंने रेलिंग भी एक साइड से कवर्ड कर दी है, जिससे आपका बिल्कुल क्लोज्ड घर हो जाए। तो ये मॉडल कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कि कोई भी डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप हमारी small house plan से अभी तक जुड़े नहीं है तो ज़रूर जुड़ जाएँ। मैं आपसे रिक्वेस्ट लगातार करता रहता हूँ।